नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ मकर लगन व मकर राशि के लिए नवंबर 2021 का राशिफल। अगर आपका मकर लगन है तो भी आप ये वीडियो देख सकते हैं और अगर आपकी मकर राशि है तो भी आप ये वीडियो देख सकते हैं। नवरात्रि के उपरांत स्वास्थ्य संबंधी कारणों के कारण मैं अपने वीडियो नहीं दे पाई, इसलिए अब मुझे वीडियो देने में लेट हो गया क्योंकि मेरे गले में इन्फेक्शन हो गया था और अभी भी मेरी दवा चल रही है। इसी कारण मैं आप लोगों के जो प्रश्न आ रहे हैं मेरे मोबाइल पर उसको भी नहीं सुन पा रही क्योंकि मेरे से बात करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही है। कोशिश करूँगी मेरे से कोई कमी ना रह जाए। अब हम बात करते हैं कि नवंबर का महीना आपके लिए कैसा जाएगा। सबसे पहले हम ग्रहों की स्थिति देखें तो 20 नवंबर 2021 को देवगुरु बृहस्पति आपके दूसरे भाव में आ जाएंगे कुंभ राशि में, जहां से वो दशम भाव को दृष्टि देंगे। और लगन पर इस समय शनि महाराज का गोचर हो ही रहा है और शनि महाराज मार्गी हो चुके हैं और वो भी दशम को दृष्टि दे रहे हैं और गुरु भी 18 अक्टूबर से मार्गी हो गए थे, यानी गुरु और शनि दोनों मार्गी हैं और दशम भाव को दृष्टि दे रहे हैं। अगर कुंडली के दशम भाव को कोई ग्रह दृष्टि देता है गुरु और शनि जैसा, तो इस बात का संकेत है कि कैरियर के लिए महत्वपूर्ण समय है और इस समय में आपके कैरियर से जुड़ी महत्वपूर्ण घटनाएं और शुभ घटनाएं घट सकती हैं। पंचम भाव में आपके राहु विराजमान है और माह के आरंभ में दशम भाव में सूर्य, मंगल व बुध की युति होगी। भाग्येश बुध आपके इस माह दशम में रहेंगे और आगे चलकर सूर्य जो है एकादश में चले जाएंगे जहां उनकी केतु की संयुति होगी और द्वादश में आपके दशमेश शुक्र जो विराजमान है धनु राशि में। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो मकर लगन व राशि के लिए नवंबर का माह कैसा है? मेरा हिसाब से मकर लगन व राशि के लिए नवंबर का माह काफ़ी हद तक पॉजिटिव है। अब मकर लगन व राशि के लिए 20 नवंबर 2021 से एक ऐसा समय शुरू हुआ है जो 13 अप्रैल 2021 तक 2022 तक चलेगा कि उस समय में उनके कैरियर से जुड़ी महत्वपूर्ण घटनाएं घट सकती हैं। अगर आपके पास जॉब नहीं थी तो आप कोशिश करिए 20 नवंबर के बाद आपको जॉब मिल सकती है। जॉब मिलने के लिए वो आपके पास समय है 20 नवंबर से लेकर 13 अप्रैल 2022 तक। इस पूरी अवधि में जब भी आपकी दशा पॉजिटिव हुई और तो गोचर पॉजिटिव है, आपको फौरन जॉब मिल जाएगी, आपको जॉब मिल सकती है। आप अगर अपनी वर्तमान जॉब में सेटिस्फाइड नहीं थे तो आप अपनी वर्तमान जॉब को बदल सकते हैं। आप अगर अपनी प्रमोशन के लिए प्रयास करना चाहते थे तो प्रमोशन के लिए भी प्रयास कर सकते हैं। इस अवधि में आपकी प्रमोशन भी हो सकती है। व्यापारी वर्ग की अगर हम बात करें तो मकर लगन व राशि के जातक जो कि व्यापार में किसी नए ड्रीम प्रोजेक्ट को शुरू करना चाहते थे, कोई ऐसा नया काम था जिसमें काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट करना था, तो इस अवधि में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं 20 नवंबर से लेकर 13 अप्रैल 2022 के बीच में, तो उसमें कोई रिस्क नहीं है, कोई जोखिम नहीं है। ये वो समय नहीं होगा, ना तो गुरु वक्री होंगे ना शनि वक्री होंगे, और गुरु और शनि दोनों की दृष्टि दशम भाव पर होगी जो आपके लिए बहुत पॉजिटिव है।
तो व्यापार के लिए बहुत अच्छा समय है। साथ ही मकर लगन व राशि के वो जातक जो कि या तो विदेश में रहते हैं या जिनका कोई काम विदेश से जुड़ा हुआ है, तो उनके लिए एक शुभ संकेत आ गया है 18 अक्टूबर से, क्योंकि गुरु जो कि आपके द्वादश हैं और तृतीयेश हैं, वो इस समय मार्गी हो गए हैं। तो गुरु के मार्गी होने से फायदा ये होगा, गुरु एक तो मार्गी हो गए और दूसरे गुरु जो है दशम भाव को दृष्टि दे रहे हैं। आपका विदेश से जुड़ा हुआ कोई काम अगर रुका हुआ था, जैसे आपको विदेश में पीआर मिलना था, कोई वीजे का काम था, या एक देश से दूसरे देश में शिफ्ट होना चाहते थे, या आप विदेश में कोई जॉब ट्राई कर रहे थे, क्योंकि इस समय दशमेश शुक्र भी द्वादश में चल रहा है, तो आपको विदेश में जॉब मिलने का अवसर बन जाएगा। तो 18 अक्टूबर से जो देवगुरु बृहस्पति मार्गी हुए वो आपको डायरेक्ट शुभ संकेत देंगे। अब आपके काम जो है तेजी से बनने लगेंगे, विदेश से जुड़े काम। और साथ ही धन की बात करते हैं। मकर लगन व राशि के लिए नवंबर का महीना धन के हिसाब से बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। धन को लेकर आपकी जो समस्याएँ चल रही थी काफ़ी हद तक कम होंगी। जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करते हैं या कोई ऐसा काम करते हैं कि जिसमें विदेशों से पैसा आता है, तो उनके पास विदेशों से पैसा आने का रास्ता खुलेगा। साथ ही इस माह जो है, क्योंकि दशम भाव में मंगल का गोचर हो रहा है, तो जो लोग प्रॉपर्टी की डीलिंग करते हैं, प्रॉपर्टी डीलिंग का काम करते हैं, प्रॉपर्टी की मार्केट में है, उनके लिए प्रॉपर्टी से लाभ का समय है। और इस माह जो है 16 नवंबर के बाद अष्टमेश सूर्य भी एकादश में रहेंगे, तो जो जिन इंश्योरेंस की फील्ड से जुड़े हुए हैं या जिनका इंश्योरेंस से जुड़ा काम है या जिनका प्रॉपर्टी से जुड़ा काम है या जिनको कहीं से कोई धन आने की संभावना थी, कोई वसीयत से जुड़ा काम रुका हुआ था, कहीं से कुछ वसीयत से जुड़ा कोई पैसा आने की बात थी, कोई ऐसा धन था जो पैतृक संपत्ति से जुड़ा हुआ था, वो धन कहीं से रुका हुआ था, तो उसके धन के आने की भी संभावना बनेगी, क्योंकि अष्टमेश जो है लाभ भाव में रहेगा। तो फाइनेंशियली पोजीशन आपकी नवंबर के माह में काफ़ी अच्छी इंप्रूव होने वाली है और कैरियर के लिए ये समय अच्छा है ही। इस माह जो है आपका मन जो है काफ़ी स्पष्ट रहेगा, मन में विचारों में स्पष्टता रहेगी। अब आपको इस माह से लगने लगेगा कि हमें क्या काम करना है और कैसे करना है, और आप निर्णय भी सही ले पाएंगे, क्योंकि जब गोचर सही होता है तो आपका दिमाग भी सही सोचने लगता है। लेकिन क्योंकि इस माह देखिए आपके जो भाग्येश बुध है वो भी दशम भाव में विराजमान है, दशम भाव में विराजमान है, देवगुरु बृहस्पति की उन पे अमृत दृष्टि है। यानी एक तो दश भाग्य भाव में भाग्येश जो है केंद्र में बैठा है और उस पर गुरु की दृष्टि है, यानी भाग्य आपका इस माह बहुत बली रहेगा। अगर आप मेहनत करेंगे इस माह तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने की संभावना है। इसलिए लग के अपने काम को करिए, प्लान करिए। आप कैरियर में जो भी अभी तक काम करना चाहते थे, जो आपने सितंबर से लेकर नवंबर 19 नवंबर तक रुका हुआ था, उस काम को अब आगे बढ़ाइए। 20 नवंबर के बाद आपके काम तेजी से बनने लगेंगे। कैरियर से जुड़ा कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेंगे तो मेरे हिसाब से कोई ज़्यादा बड़े रिस्क की बात नहीं है। और अगर आपको लगे कोई रिस्क है तो आप अपनी कुंडली किसी को दिखा सकते हैं।
क्योंकि अगर आप किसी को कुंडली दिखा लेंगे और, और हाँ, अगर आपको जो कि जॉब बदलना चाहते हैं और आपको ये निर्णय नहीं कर पा रहे कि जॉब बदलनी है या नहीं करनी, तो आप किसी को एक बार कुंडली दिखा लें कि दशा कैसी चल रही है, जिससे जॉब बदलने में कोई रिस्क ना हो। लेकिन गोचर के हिसाब से मकर लगन व राशि के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस 20 नवंबर के बाद आपके घर में किसी न किसी प्रकार का मांगलिक कार्य होने की संभावना है। विद्यार्थी वर्ग के लिए समय काफ़ी अच्छा है। और अगर हम प्रेम संबंधों की बात करें तो प्रेम संबंधों में थोड़ी सी सावधानी अपेक्षित है। पंचम भाव में राहु है जो किसी प्रकार की गलतफहमी दे सकता है। दाम्पत्य जीवन की अगर हम बात करें तो इस माह दशम भाव में दो तीन ग्रह रहेंगे जो इस बात का संकेत दे रहे हैं कि जीवन साथी का जो आपके जीवन साथी का जो मन है थोड़ा सा उदास रहेगा, परेशान रहेगा। तो अपने जीवन साथी के मनस्थिति को समझने की कोशिश करिए। अगर आपने उनकी मनस्थिति को नहीं समझा तो किसी प्रकार की गलतफहमी या तनाव आपके दाम्पत्य जीवन में आ सकता है। गुरु की दृष्टि दशम भाव पर भी है और छठे भाव पर भी है, तो और एकादश में केतु विराजमान है, तो जिनके कोर्ट केसेस वगैरह चल रहे हैं उनके लिए ये जो है राहत का समय है। गर्भवती महिलाएँ अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, क्योंकि पंचम भाव में राहु चल रहा है और इस समय मंगल की भी दृष्टि पंचम में रहेगी, तो किसी प्रकार की कॉम्प्लिकेशन ना आ जाए और अचानक ही किसी प्रकार की सर्जरी वगैरह ना करनी पड़े। इस माह ध्यान रखिए घर में किसी प्रकार की दुर्घटना, चोट या आग से जुड़ी कोई घटना ना हो, इस प्रकार की होने की संभावना बनती है। अब हम देखते हैं कि मकर लगन व राशि के लिए जो कैरियर के लिए एक अच्छा समय निकल कर आया है, जिसमें उनके इस माह आप जॉब के लिए प्रयास कर सकते हैं, अपने व्यापार में किसी नए काम की शुरुआत कर सकते हैं। तो आपके लिए इस माह की शुभ तिथियां कौन सी हैं जिन तिथियों में आपके काम बन सकते हैं, तो वो शुभ तिथियां हैं आपके लिए चार व पाँच नवंबर, छः व सात नवंबर, दस व ग्यारह नवंबर, चौदह व पंद्रह नवंबर, सोलह व बाईस नवंबर, तेईस व चौबीस नवंबर, पच्चीस व छब्बीस नवंबर वो शुभ तिथियां हैं कि जिसमें आपके काम बन सकते हैं। अब मैं आपको नवंबर के माह में सावधानी रखने के दिन बता रही हूँ। जब चंद्रमा बिल्कुल नेगेटिव होगा, चौथा, आठवां, बारहवां चंद्रमा होगा, तो भूल कर भी इन तिथियों पे कोई महत्वपूर्ण काम करने का विचार ना करें और सावधानी रखें। जैसे अगर आपको कहीं जॉब ज्वाइन करनी है या कहीं जॉब चेंज करने के लिए किसी को इंटरव्यू देना है, ऑनलाइन इंटरव्यू करना है, तो ध्यान रखें इन तिथियों का इस्तेमाल ना करें। तो आपके नवंबर माह के सावधानी के दिन है एक व आठ नवंबर, नौ व सत्रह नवंबर, अठारह व सत्ताईस नवंबर व अट्ठाईस नवंबर, एक नवंबर, आठ व नौ नवंबर, सत्रह व अठारह नवंबर, सत्ताईस व अट्ठाईस नवंबर, ये वो तिथियां हैं जिन पे भूल कर भी कोई महत्वपूर्ण काम का प्लान ना करिएगा, क्योंकि अगर जिस दिन हमारा चंद्रमा कमजोर होता है उस दिन अगर कुछ हम काम का प्लान कर लेते हैं तो उस काम में हमें कोई सफलता नहीं मिलती, चाहे हम कितनी कोशिश करें। इसलिए हम जितना बचाव कर सकते हैं उतना बचाव करें, तो इन तिथियों का ध्यान रखिएगा। तो मेरा मानना है कि मकर लगन व राशि के जातकों के लिए कैरियर के हिसाब से एक महत्वपूर्ण समय आ गया है। अगर आपकी लंबे समय से अभी तक सितंबर माह से करियर से जुड़ी कोई समस्या शुरू हुई थी जिसके कारण आपको परेशानी थी, ऑफिस में किसी प्रकार की परेशानी चल रही थी, तो वो आपकी वो परेशानी दूर होगी। अब आपके पास करियर को आगे बढ़ाने का समय है। आप चाहें तो वर्तमान जॉब को बदल भी सकते हैं, आपको नई जॉब भी मिल सकती है और जो विदेश में जॉब के लिए प्रयास कर रहे थे उनको विदेश में जॉब मिलने का समय आ गया। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था, आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपनी वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।